आज हम बनाएंगे घर पर एकदम बाजार जैसी रसमलाई, जिसे हम बाहर में ख़रीदते हैं तो बहुत ज़्यादा महंगा पड़ता है, इस वजह से हम जल्दी ख़रीद नहीं पाते हैं। तो इजी तरीके से आप घर पर कैसे बनाते हैं तो चलिए देख लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आयशा, आप सभी का वेलकम है cooking with ApS में। अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने एक किलो दूध ले लिया है। इसे गर्म करने के लिए हैवी बॉटम का बर्तन लेना है। जो ख़ास टिप्स है वो ये है कि गाय के दूध में रसमलाई काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनता है, तो गाय का दूध आपको लेना है और अगर भैंस का लेंगे तो उसे अच्छा नहीं बन पाएगा। अगर पैकेट वाला दूध से आप छेना बनाना चाहते हैं तो हम आगे बताएंगे कि किस तरीके से आपको पैकेट वाले दूध से छेना बनाना है। दूध में उबाल आने वाला है तो यहाँ पर फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और यहाँ पर क्या करेंगे, एक कटोरी में हमने थोड़ा सा पानी ले लिया है, तकरीबन एक चौथाई कप, और आधा नींबू का रस। कभी ऐसा होता है कि नींबू नहीं होता है तो इस पॉइंट पर हम सिरका लेंगे, एक बड़ा चम्मच, एक चौथाई कप में सिरका ऐड करेंगे और मिक्स कर लेंगे। रस में नींबू का अगर बीज रह गया हो तो उसे निकाल लेंगे हम। अब इसे हम दूध में ऐड करेंगे। तो दूध में उबाल आने के बाद आपको ऐड करना है। हमने इसे दो से तीन बार थोड़ा-थोड़ा डालते हुए छेना बनाया है। इस तरह से अगर हम बनाते हैं तो छेना परफेक्ट तरीके से निकल आता है। जैसे दूध में कलर चेंज होता है वैसे आप समझना कि दूध अच्छे से फट गया है, तो आपको उसी पॉइंट पर रोक देना है। फिर उसके बाद आपको नींबू का इस्तेमाल नहीं करना है। आप देख सकते हैं दूध परफेक्ट तरीके से फट चुका है। इस पॉइंट पर क्या करेंगे कि थोड़ा सा अगर आपको लगे कि कुछ कसर बाकी है तो थोड़ा सा और नींबू का रस इस्तेमाल कर सकते हैं। गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। अब इसे हम छान लेते हैं। तीन से चार बार इसे धुल लेना है ताकि नींबू का खटास और कड़वापन अच्छे तरीके से निकल जाए। आप चाहें तो नल के नीचे भी इसे धुल सकते हैं। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे छन्नी में ही छोड़ दें, वरना टाइम कम है तो इसे एक कपड़े में ट्रांसफ़र कर लें। उसके बाद इसका एक्स्ट्रा जितना पानी है सभी को निकाल लेना है। कपड़े में रखने के बाद थोड़े से ट्विस्ट करेंगे और दबाते हुए हाथों से एक्स्ट्रा पानी निकाल लेंगे। जितना हो सके उतना आपको पानी निकाल लेना है, क्योंकि जितना ज़्यादा ड्राई होता है उतना ज़्यादा अच्छा छेना बनकर तैयार होता है। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छे तरीके से ड्राई हो चुका है। अब इसे हमें मैश करना है। इसे मैश करने के लिए हथेली के इस हिस्से का इस्तेमाल करना है, इससे छेना बहुत अच्छे से मैश होता है। हाँ, अब बारी आती है पैकेट वाली दूध की। तो अगर उससे आप बना रहे हैं छेना तो यहाँ पर क्या होगा कि सारे हाथ में लग जाते हैं, क्योंकि उसमें इतनी क्रीम होती है ना, तो बर्तन में भी चिपकता है और हाथ में भी बहुत ज़्यादा चिपकता है।
तो आपको इसी प्रोसेस से मैश करना है, लेकिन अगर उसे शेप देंगे तो शेप देने के लिए आपको शेप देने से पहले फ्रिज में आपको रखना है एक घंटे के लिए। फ्रीज़र में नहीं, फ्रिज में रखना है। उसके बाद आपको छेने का शेप देना है, तब जाकर आपका पैकेट वाले दूध से छेना बहुत परफेक्ट बनेगा। तो ये देखिए, इसे हमने पाँच से छः मिनट के लिए मैश कर दिया है। मैश करने के बाद हम इसमें मिक्स करेंगे एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो एक बड़ा चम्मच अरारोट का पाउडर ऐड करना है। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद मिक्स करना है, मैश बिल्कुल नहीं करना है। हाँ, अगर मैश कर रहे हैं आप तो वहाँ पर आपको बिल्कुल इसका टेक्सचर क्रीम के जैसा हो जाता है, ऐसा लगता है कि हाथों पर बटर आ गया है, तो उस पॉइंट पर आपको छोड़ देना है। अब छेने बनाने के लिए पहले हम गोलियाँ तोड़ लेंगे। तो गोलियाँ तोड़ेंगे उतना आपको शेप चाहिए। तो यहाँ पर हम मीडियम साइज़ का बना रहे हैं तो मीडियम साइज़ का हम यहाँ पर तोड़ रहे हैं। आप बड़ा चाहें तो बड़ा भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हम बाकी छेनों को शेप दे देंगे। तो अगर आप चाहें तो गोल बनाएँ या फिर थोड़ा सा चपटा कर दें। यहाँ पर हम इसे गोल शेप बना रहे हैं, आप चाहें तो दोनों हाथों से इसे दबाकर टिक्की का शेप देते हैं, बस चपटा कर देना है, कुछ नहीं। तो यहाँ पर सभी छेने को हम तैयार कर लेंगे बनाकर। ये देखिए, सारे छेने को हमने बनाकर तैयार कर लिया है। तो अब चलिए इसे बनाने की बारी आती है। तो यहाँ पर हम एक पैन लेंगे, बड़ा सा बर्तन लेना है, छोटा नहीं लेना है। अब इसी में एक कटोरी चीनी डालेंगे। एक कटोरी चीनी के हिसाब से पाँच कटोरी हमने इसमें पानी ऐड किया है। पानी की क्वांटिटी ज़्यादा होती है छेने बनाने के लिए, अगर कम रहेगा तो हमारे छेने भी अच्छे से नहीं बनेंगे। उसे फुल पानी चाहिए ताकि वो बिल्कुल अच्छे तरीके से पानी में तैर सके। इसे चलाते हुए पकाएँगे ताकि चीनी बॉटम में लगे नहीं। एक उबाल आने का हम इंतज़ार करेंगे। तो उबाल आ चुका है। यहाँ पर हमने बाकी छेने डाल दिए हैं। एक एक करके आपको छेने को डालना है। एक डालें, उसके बाद उबाल आए, फिर उसके बाद दूसरा डालें। इस तरीके से अगर आप छेने डालते हैं तो छेने अच्छे बनेंगे। पानी में उबाल ख़त्म नहीं होना चाहिए। चलते हुए पानी में ही आपको सारे छेने डालना है और उसके बाद पाँच मिनट के लिए हमने पका लिया है हाई फ्लेम पर। उसके बाद आपको ढक देना है। लीड लगाने के बाद छः मिनट के लिए पकाया है, बीच में आपको बिल्कुल भी नहीं खोलना है। तो छः मिनट हो चुका है और देखिए छेने का साइज़ आप देख सकते हो, बड़ा बड़ा हो गया है। चम्मच बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, छेने के ऊपर चम्मच बिल्कुल भी टच नहीं करना है। पानी छेने के ऊपर डालना है, उसके बाद फिर से ढककर पाँच से छः मिनट के लिए पकाएँगे। अगर बीच में आपको लगे कि पानी कम हो गया है और चाशनी थोड़ा गाढ़ा हो रहा है तो आपको गर्म पानी का इस्तेमाल करना है। एक गिलास गर्म पानी अलग से डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए छेना तैयार हो गया है। इसकी लीड फिर हमने हटा दी है। बीस मिनट में ये तैयार हो गया है।
तो इस पॉइंट पर हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और आप छेने को देख सकते हैं कि कितना ज़बरदस्त तरीके से तैयार हो गया है। ये देखिए। तो अब इसे हम क्या करेंगे कि यहाँ पर एक बॉल में हमने ठंडा पानी ले लिया है। पानी एकदम चिल्ड है। अगर आपके पास ठंडा पानी नहीं है तो आइस क्यूब आप इसमें डालकर छेने को डाल सकते हैं। ठंडे पानी में छेने को डालने के बाद छेने की साइज़ छोटी नहीं होती, सिकुड़ता नहीं है। जिस साइज़ का हम चाशनी से निकालते हैं उसी साइज़ का होता है। तो आप देख सकते हैं छेना कितना ज़्यादा नरम, सॉफ्ट, स्पंजी तैयार हुआ है। तो इसी प्रोसेस से आप भी बनाइए तो आपका भी इसी तरीके से तैयार होगा। ठंडा पानी में एक घंटे के लिए छोड़ देना है, तब तक हम यहाँ पर रस मलाई के लिए रस तैयार कर लेते हैं। हमने यहाँ पर आधा लीटर दूध उबाल लिया है, इसे चलाते हुए पाँच मिनट के लिए पका लिया है। हम इसे थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं, अगर आप चाहें तो एक पाव दूध से इतने छेने के लिए इनफ होता है। इस पॉइंट पर फ्लेम को लो कर देना है। नेक्स्ट प्रोसेस ये है कि एक कटोरी में चार बड़ा चम्मच यहाँ पर मिल्क पाउडर ले लेंगे, एक छोटी चम्मच कस्टर्ड पाउडर, वैनिला का है ये, बाज़ार वाले इसे ज़रूर इस्तेमाल करते हैं। अब इसमें तीन बड़ा चम्मच चीनी ऐड कर लेंगे। तो हम यहाँ पर चाशनी ऐड कर रहे हैं, मेरे पास चाशनी पड़ी हुई थी, बची हुई थी पहले से, वो डाल दिया है। साथ ही पाँच से छः केसर के धागे और आधा कप दूध डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीनी आप चाहें तो डायरेक्ट दूध में भी डालकर उबाल सकते हैं। अगर आप चाहें तो मिल्क का पाउडर बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, लेकिन हाँ दूध को थोड़ा ज़्यादा आप उबाल लें ताकि दूध थोड़ा ठीक हो जाए, यानी गाढ़ा हो जाए। तो ये तैयार हो गया है। तो दूध में हम डालेंगे, तो दूध को पहले अच्छे मिक्स कर लेंगे, उसके बाद थोड़ा-थोड़ा डालने के बाद चला लेंगे। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप थोड़ा ज़्यादा चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन रसमलाई जो होता है उसका मिठास बहुत परफेक्ट होता है। बहुत ज़्यादा अगर हो जाएगा तो ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, तो इसलिए आपको चीनी का इस्तेमाल कम क्वांटिटी में करना है। तो ये देखिए ये तैयार हो गया। इसे डालने के बाद हमने दो से तीन मिनट के लिए पका लिया है। अब इसे थोड़ा ठंडा कर लेंगे। जब तक ये ठंडा होता है तब तक यहाँ पर अगला स्टेप देख लेते हैं। तो पानी में जितने छेने हैं सभी को दबा दबा कर निकाल लेना है। एक्स्ट्रा पानी जितना है सभी को अच्छे से निकाल लेंगे ताकि जो हम रस इस्तेमाल करें तो वो अंदर तक चला जाए। तो अब एक बॉल में हम यहाँ पर अरेंज कर लेंगे। अब इसके ऊपर तैयार किया हुआ दूध वाला रस ऐड करेंगे। मुझे रसमलाई का रस बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए हमने ज़्यादा क्वांटिटी में बनाया है। एक घंटे के लिए हमने इसे फ्रिज में रख दिया था, ये ठंडा हो गया है और जो रस है वो छेने के अंदर तक चला गया है। अब इसके ऊपर पिस्ता और केसर के धागे डाल देना है। और ये देखिए हमारा रसमलाई कितना ज़बरदस्त तरीके से बना है, एकदम बाजार जैसा लग रहा है। काफ़ी ज़्यादा ये नरम और स्पंजी बनकर तैयार हुआ है। तो इसी प्रोसेस से अगर आप लोग भी इसे बनाते हैं तो आपका भी एकदम मार्केट जैसा तैयार होगा, लेकिन सारे टिप्स को फॉलो करते हुए आपको बनाना होगा। इसे आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। रसमलाई बनकर रेडी हो चुका है। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।